आपकी जो एहलिया हैं वो हमारे लिए एतराम के काबिल हैं लेकिन जो स्टेन्डर्ड आप चाते हैं कि आपकी एहलिया के लिए सेट किया जाए वो ही स्टेन्डर्ड मरहूमा कलसूम नवास शरीप के लिए होना चाहिए था जब वो लंडन के एक क्लिनिक में हॉस्पिटल में रेस्परेटर पे बेहोश पड़ी थी और जिंदगी और मौत की जंग लड़ी थी PTI के लोगों ने डॉक्टर्स का धेस बदल कर और ICU के उपर धावा बोला सिर्फ उनकी तस्वीरें लेने के लिए क्योंकि उस वक्त ये बात बार बार कही जाती थी टीवी पर और PTI के लोग कहते थे सहाफी हजराद से कहलवाई जाती थी कि वो तो बेगम नौज शरीफ को तो कुछ भी नहीं है वो तो रोज वहाँ एक ट्थे बैट के खाना खाते हैं और ये बात मैं आज पहली बार मीडिया के सामने कर रही हूँ कि जब हम अपनी वालदा की आयादत के लिए लंडन में मौझूद थे आज पहली मरतबा में कौम के सामने ये बात बता रही हूँ मैं अपने साथ होने वाले किसी जल्म और जियाती का जिकर इसलिए नहीं करना चाहती कि वो मैंने एक बड़े मकसद के लिए कौम के लिए पाकिस्तान के लिए आईन की सरबलंदी के लिए वो चीज बरदाश की कि इसलिए मुझे उसका अफसोस नहीं है लेकिन आज मैं कौम से यह बात शेयर करना चाहती हूँ कि जब अपनी वालदा की यादत के लिए मैं लंडन वाले अपार्टमंट से निकल कर हॉस्पिटल जा रही होती थी यह हॉस्पिटल से वापस आ रही होती थी तो नीचे तीन चार पी टी आई के वाकर्स गाली देकर मुझे बलाते थे दूर से गाली देते थे और उसके बाद जब मेरा बेटा जुनेद गुजरता था उसको में उसकी वालदा को गाली निकाला करते थे और मैं आज मीडिया से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि जब आप ये मनाजर आज ये बाद जब मेरी ऑन एर जा रही है तो जब आप इसको चलाएं तो आप काइंडली वो मनाजर दिखाएं जब पी टी आई के लोगों ने मेरी माँ डेथ बेड पर पड़ी थी तो पी टी आई के लोगों ने हमारे घरों पर हमला किया लंडन के हमारे अपार्टमेंट पर हमला किया मेरे जो नेफियू है हुसैन अवाज शरीफ का बेटा उस पर हमला किया और